तो है वाट्सुप काईस आई होप काईस सब अच्छे होंगों तो फॉइनली कैसे हम आचुके पपची मोबाइल 1.9 अपडेट के बीट आवर्जन के अंदर आज की दिन गाइस हम देखने वाले कि यहां पर आपका जो आने वाला अपडेट होने वाला है उसके इंदर कौन स लिटरली ये सब का रीमेकिंग ये तरस से होने वाला है और इसके इंदर बहुत कुछ होने वाला है तो चले लो पर बादेशन मिलने वाला है क्योंकि जसनों अपकर निमबस में कुछ होए साथ यहा इंचा आपको चार चीज देखने को मिलती है क्या क्या होने वाला है सबसे हम से स्थार्ट करते हैं दो आइलेंड आपको यहां पर दिखने वाला एक तरह से आंशिन टेमपल आया था जो की हवा में फ्लोटिंग करता था था उसी टाइप का यहां पर होने वाला यह उसका थोड़ा स पूराना जैसे आपको देखने को मिलेगा यह वाला आइलेंड साथ दूसरे आशलेंग की भी बात करेंगे बट यहाँ पर चलो इसका एक बार ओवर्ट देख लेते हैं किस तरीके से होने वाला है क्या क्या इसके अंदर आपको नहीं आने देखने को मिलने वाला देखा अभी मेरे हेड पर आपको यहाँ पर औरेंज कलर का एक बोल दिख रहा होगा तो इस टाइप से ना हर किसी को असाइन किया जाएगा और सब के ना अलग अलग बोल होंगे डिफरेंट कलर वाले को आपको किल करना एक ही बात है इसके अंदर और चाहो तो आप यहाँ पर आ आपके बेक पेक के अंदर चले जाएंगे और आपको यहाँ पर रेडिम शॉप भी देखने को मिल चाहता है कुछ नहीं करना सिंपल साब के साथ महीं रहेगा रेडिम शॉप जो चाहिए आप उससे निकाल सकते हो बाकी के एरिया तो मुझे एज प्रॉपर ली वैसा ही ल याद करवा रहा है कि वह एंशेंट एपल नाम की भी कोई चीज थी पहले अब चलते हैं हमारे दूसरे आइलेंड के उपर वो कैसा दिखने वाला है तो अब सभी ने यार विंटर मोड तो खेला होगा बस वह भी कुछ इसी टाइप का दिखने वाला है थोड़े से उसके चैंजेस होंगे बाकि एस प्रॉपर्ली वह भी ऐसा दिखने वाला है तो चलो वहाँ भी चल लेते हैं एक बारी इस साइलेंड के इंदर भी आपको असाइन कर दी जाएगा कोई सभी बोल के साथ एंड अपोनेंट को आपको किल करना है तो अब यहाँ पर देख लो ना ब बस इसके अंदर हलकी फुल की नई चीज़ें अड़ कर दिये तो यहाँ पर दोनों आइलेंड आपको एक तरह से पूराने देखने को मिले हैं विंटर मोड आया था जिसमें यहाँ पर इसको आइलेंड यानि की फ्लर्टिंग एरिया में रख दिया उपर की साइड पर और कि अरेंगल के अंदर क्या क्या चेंजे से वह देख लाते हैं और सबसे इंटरस्टिंग बात यहीं कि इस मोड के अंदर आपको तीन लाइफ मिलने वाली है सबसे पहले आप अगर इस निंबस आइसलेंड पर जंप लेंगे तो आपको यहाँ पर एक लाइफ मिलेगा अग आप पर क्या था एक्चुल में तो इसके अंदर आपको रिडार सिस्टम देखने को मिलता है इसके पार जैसे जाओगे तो एक्टिवेट का उप्शन आएगा और जैसे आप कर दोगे तो यह स्कैन करने लग जाएगा अपने आसपास के एरिये को और इसकैन करके आपको य आपको नॉर्मल लुट देखने को मिल जाएगी यानि कि एक एरिया मिल जाएगा वहीं पर आपको छोड़ी मोड़े मिल जाएग और साथ में यहाँ पर एक अंदर एक बहुत यचा डिस्प्ले सिस्टम आपको देखने को मिलेगा अब जैसे एक्टिवेट करोगे तो यहा लास्ट एरिया बर चाहे जो की वाइब्रेंट प्लाजा है और मैं आपको जातू हूँ सिर्फ दो जगा पर आपको दिखने वाला है पहला एस्टेलबर में आपको देखने को मिलेगा दूसरा कौरी में देखने को मिल जाएगा इन दो प्लेस के अलावा वो कहीं पर नहीं द इसके अंदर बस एक ही खास बात है कि यहाँ पर आपको माउंटेन बाइक मिल जाती है और इस माउंटेन बाइक का तो अलगी सीने भाई मतलब कि यहाँ पर इसके अंदर कोई फ्यूल वगरा नहीं लगता है जितना चाहे उतना भगाओ इसे और दूसरा है कि आप इसे इसके जंप वाले बटन को दबाई रखो तो यह बहुत जादा जंप करेगी और एक बार दबाऊ गए तो यह फ्लिप माने के कोशिश करेगी बाकी तो यहाँ पर भी आपको लूट वगरा मिलेगी और यहाँ पर आपको वीडियो डिस्प्लेवाला सिस्टम भी मिल बस ऐसे फोल्ड वाली मिल जाएगी डायरेट खुली मिल जाएगी फोल्ड करने के बहुत आसान तरीका है जहां से आप ड्राइब करते हो उसके जस्ट नीचे आप कोई पिक अप का ऑप्शन मिल जाएगा पिक अप करो तो बेक के अंदर बेक के अंदर गए वहाँ पर कैसा लगा मुझे कमेंट में जरू से बताना और आज के लिए इतना ही बस अब मिलते हैं जली हमारे अगले वीडियो में तब तो के लिए पापाई सी यू टाक के लव यू गाइस